बिड एंड आस्क बिड एंड आस्क एक टूवे प्राइस कोट होता है जो इंडिकेट करता है कि एक सिक्यॉरिटी किस बेस्ट प्राइस पे बीची या खरीदी जा सकती है बिड प्राइस वो मक्सिमम प्राइस है जिस पे एक बायर या ग्रुप ओफ बायर किसी सिक्यॉरिटी को खरीदना चाते हैं हूँ क्योंकि मैं इसको 1000 रुपे में बेच रहा हूँ मैं इस clicker के लिए बिड नहीं बलके मैं इस clicker के लिए 1000 रुपे मांग रहा हूँ جसको ask price बोलते हैं तो अभी इस clicker का price 1000 रुपे है माल लेते हैं एक buyer A है जिसको ये clicker बिल्कुल नहीं चाहिए बट वो कहता है कि अगर ये मेरे को बहुत सस्ते price पे मिलेगा तो मैं खरीद लेता हूँ और वो अपना price bid करता है 200 रुपे ऐसे ही एक और buyer भी वो कहता है कि मुझे भी ये clicker नहीं चाहिए वो list में उपर होगा जो सस्ता खरीदना चाहता है वो list में नीचे रहेगा एक और buyer D आता है बट उसको इस clicker की जरूरत है क्योंकि उसकी presentation एक week में होनी है क्योंकि उसको उस presentation के लिए ये clicker चाहिए वो कहता है कि मैं इस clicker को 800 रुपे पे खरीदने के लिए तयार हूँ और ऐसे ही एक और buyer E जिसकी presentation दो घंटे में शुरू होने वली है उसको इस clicker खरीदने की जादा urgency है वो कहता है मैं ये clicker 900 रुपे में खरीद लूँगा तो जैसा कि आप देख सकते हैं जो सबसे महेंगा खरीदना चाता है वो list में सबसे उपर होता है और जो सबसे सस्ता खरीदना चाता है वो list में सबसे नीचे होता है स्टार्टिंग में सिर्फ मैं ही एक seller था जो इस clicker को 1000 रुपे में बेचना चाता था imagine करते हैं कि एक और seller A उसके पास ये information है कि इस clicker की supply कम होने वाली है और क्योंकि इस clicker की supply कम हो जाएगी इसका rate बढ़ जाना चाहिए तो वो अपना clicker 1100 रुपे में बेचना चाता है ऐसे ही एक और seller भी उसके पास भी same information है कि इस clicker की supply कम होने वाली है और वो expect कर रहा है कि इस clicker का price और महंगा हो जाएगा इसलिए वो अपना clicker 1200 रुपे में बेचना चाता है आप देख सकते हैं कि जो सबसे सस्ता बेचना चाता है वो list में सबसे उपर होता है और जो महंगा बेचना चाता है वो list में नीचे ऐसे ही एक और seller C बट उसके पास information है कि company एक नया model launch करने वाली है और वो नया model launch होने के बाद इस clicker का price सस्ता हो जाएगा वो अपना clicker 980 रुपे में बेचना चाता है और seller D उसके पास भी same information है और वो भी expect कर रहा है कि नया model launch होने के बाद इस clicker का price सस्ता हो जाएगा वो 960 रुपे पे बेचना चाता है जब सिरफ मैं seller था 1000 रुपे और ये buyer था 200 रुपे में उस time buyer और seller के बीच का difference 800 रुपे का था और इस difference को हम spread बोलते हैं पर जैसे जैसे इस market में और participants आने शुरू हो गए अब अगर आप bid or ask का difference देखेंगे तो वो सिरफ 10 रुपे है जो table आ इस example में आप देख सकते हैं जो top bidder है वो 374 रुपीज 80 पैसा पे खरीदना चाता है और जो top seller है वो 374 रुपीज 90 पैसा पे बेचना चाता है जो buyer सबसे महंगा खरीदना चाता है वो list पे सबसे ऊपर है और जो seller सबसे सस्ता बेचना चाता है वो list में सबसे ऊपर है अगर आप अभी देखेंगे तो इस क्रिप्ट का जो स्प्रेड है वो सिरफ दस पैसे है.